दोस्तो अगर आपके पास Samsung के phones हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है तोकि यहाँ पे Samsung के S-series, A-series, M-series और F-series में Android 15 किस-किस phones पे आने वाला है सभी कि मैं आपको लेम से आपे बताने वाला हूँ फिर भी दोस्तो अगर कोई phone रह जाए तो आप लोग comment कर दीजगा मैं आपको reply करके बता दूगा कि आपका phone में update आएगा Android 15 या फिर नहीं आएगा दोस्तो लिस्ट में बढ़ने इस पहले हम लोगों को ज़रा timeline समझ लेनी चाहिए देखिए 1UI 7 की जो official timeline रहती थी हर साल वो October के टाइम में रहती थी mostly November में update आ जाता था बट इस बार update लेट हो गया है और Samsung ने announce कर दिया है कि S25 जब आएगा next year January में उनके event में तब वो लोग stable version इसका roll out करेंगे उसी के साथ Android 15 भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और Samsung users के लिए एक और important information है देखिए Samsung ने 3 साल पहले एक policy announce करी थी उसमें जो भी phones आये थे उस time पर उसमें कहा था कि Samsung सभी में 4 साल के OS updates देगा मतलब काफी ज़्यादा बढ़ा दी थी अपनी Android policy को तो उसका असर अब देखने को मिलने लगा है क्योंकि अब काफी सारे phones लिस्ट से बाहर होते जा रहा है और काफी सारे phones जो उस time पर नहीं थे वो भी अब लिस्ट में आ गाए है तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं S Series 7 UI 7 की तो यहां पे S24 Series के जितने भी अभी phones अवलेबल है प्लस S24 या फिर S24 Ultra उसमें अपडेट मिलेगा वहीं पे S23 Series के जितने devices अभी अवलेबल है मार्केट में इंक्लूडिंग S23 FE उसमें भी अपडेट आएगा वहीं पे S22 Series में भी टोटल कम्प्रीट तीनो फोन्स में आपको अपडेट मिलेंगे साती में at the end आपको S21 Series में भी अपडेट आएगा यहां पे थोड़ा सा twist है S21 Series में क्योंकि S21, S21, Plus और S21 Ultra इन तीनो फोन्स का ये लास्ट अपडेट होगा Android 15 लेकिन S21 FE अगर आपके पास Exynos version है 2022 में आपने लिया होगा तो ये इसका लास्ट Android अपडेट होने वाला है लेकिन अगर आपके पास Snap Dragon version है इवन आपने 2024 में भी ये फोन खरीदा है तो अभी इसमें दो साल के आपको अपडेट मिलेंगे A23, A15, A14 और A06 अगर मैंने जल्दी बोल दिया हो तो वीडियो को पॉस करके आप अपना फोन सर्च कर सकते हो इस लिस्ट में अगर आपको लिस्ट में ना मिले अपना वो डिवाइस तो प्लीज कॉमेंट कर देना मैं रिप्लाइक कर दूँगा और अब दोस्तों जरा Samsung की M Series की अपडेट के बारे में बात करें तो पहले यहाँ पे M35 और M34 में आपको अपडेट देखने को मिलेगा और इनकी अपडेट पॉलिसी बहुत लंबे टाइम तक है बट अभी सिर्फ Android 15 की बात कम लोग कर रहा है तो इन दोनों में आने वाला है वहीं पे M15, M14 5G, M14 4G जो इसी साल एक 4G वर्जन लाँच किया था M14 का उसमें अपडेट आएगा साथी में M55 जो की 6 मेने पहले लाँच किया था Samsung ने भी डिसकॉंटिन्यू कर दिया है लेकिन अपडेट आपको मिलेगा साथी में Samsung का M05 की अगर बात करें तो इस वाले डिवाइस में भी अपडेट आएगा क्योंकि ये अभी लेटेस लाँच है दो साल की अपडेट पॉलिसी ये फॉलोग करता है और अब आजाते हैं ज़रा F-Series के उपर तो यहाँ पे दोस्तों Samsung का F-34 छे मेंने पहले लाँच हुआ था F-14 लाँच हुआ था उसमें अपडेट आएगा Samsung का F-55 भी इसी साल लाँच हुआ है इसमें भी Android 15 आएगा F-54 भी अभी eligible है और Samsung का F-05 जो की अभी last month ही लाँच हुआ है इसमें भी अपडेट आपको देखने को मिलेगा वहीं पे मैं आपको बीटा वर्जन के बारे में भी बता देता हूँ तो Samsung अपना बीटा वर्जन अपडेट रोल आउट कर देता है थोड़ा पहले stable वर्जन से तो वो आपको October के लास्ट वीक में S24 सीरीज में अगर हम लोग ऐसे बात करें तो S24 के एक डिवाइस में Android 15 को देखा गया है रिपोर्ट आई थी बट ऑफिशल बीटा वर्जन की बात करें तो वो अभी तक रोल आउट नहीं हुआ है October के लास्ट वीक या फिर November के फर्स्ट वीक में वो भी रिलीस कर दिया जाएगा I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी बाकि इस वीडियो को प्लीज शेयर जरूर कर देना तो कि Samsung यूजर के लिए ये वीडियो बहुत important है और अगर आपको अपना phone ना मिले लिस्ट में तो comment कर देना मैं reply कर दूँगा चलिए दोस्तों अब लोगों की नेटे कुदेन तक के लिए नमस्कार